आज मैं आप सभी के साथ एक complete thali की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि यूपी बिहार की बहुत ही फेमस रेसिपी है और इसे अक्सर किसी शुभ अवसर पे बनाया जाता है और आप इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसमें हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी सी एक Kheer, साथ ही में हम बनाएंगे आलू और चने की सूखी सब्ज़ी और हम इसमें बनाने वाले हैं dal ki puri जिसे हम Dal Puri कहते हैं। तो आप इस complete thali की रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आपको आज की ये Dal Puri, Kheer और सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक, शेयर और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए आज की इस मज़ेदार पूरी complete thali की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बोल ले लेंगे और इसके अंदर हमें डालना है चने की दाल और चने की दाल को पहले अच्छी तरह से धो लेंगे। धोने के बाद हम इन्हें सोख करके रख देंगे। कम से कम आप इसे चार से पाँच घंटे तक सोख करके रखें। तो जब दाल ये चार से पाँच घंटे तक भीग जाएगा ना तो कुछ इस तरह से हो जाएगा। ये देखिए, तो दाल यहाँ पे मैं इसे पाँच घंटे तक भिगो के रखी थी। तो बस यहाँ पे जो हमारी दाल है ना ये अच्छे से भीग चुकी है। अभी हम इसी का पानी को छान लेंगे और हमें इन्हें उबालने के लिए रख देना है। तो यहाँ पे आप एक कोई सा भी बर्तन में गर्म पानी रख दें जिसमें कि दाल को हम उबालेंगे। तो मैं यहाँ पे ये भिगोए हुए दाल को इसके अंदर डाल दे रही हूँ पानी के अंदर। और पानी में जब उबाल आना शुरू हो जाएगा ना उसके बाद हम इसके अंदर बाकी के इंग्रेडिएंट्स लेंगे। तो यहाँ पे दाल जब तक हमारा उबलता है ना तब तक यहाँ पे आटा तैयार कर लेते हैं। तो आटा तैयार करने के लिए बस यहाँ पे नॉर्मल गेहूं का आटा लेना है, इसमें थोड़ी सी नमक और हमें इसमें हल्का सा ऑयल डालना है। बस सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद हमें इसका डो तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मेरी मम्मी मेरा हेल्प कर रही है डो तैयार करने में। तो यहाँ पे डो तैयार हो चुका है, उसे रख देंगे साइड में। अब हम क्या करेंगे ना कि दाल में जो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इस तरह से फेना फेना आ चुका है ना, इस फेने को हमें फेंक देना है। तो इसके ऊपर का जो सफ़ेद पार्ट है इसे आप अच्छे से निकाल लें। तो दाल को अच्छे से निकालने के बाद से उसमें का जो फेना था अब हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी। तो बस इसे हल्दी के साथ हमें दाल को उबाल लेना है। तो मैं इस क्या करती हूँ ना, इसे दूसरे चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ, तब तक हम बाकी की तैयारियाँ कर लेंगे। तो इन्हें ढक के लो फ्लेम पे हम दूसरे चूल्हे पर चढ़ा देते हैं। और यहाँ पे मैं दूध ले ले रही हूँ Kheer बनाने के लिए। तो यहाँ पे दूध को भी चढ़ा देते हैं, दूध के पतीले को भी। तो यहाँ पे हमारा दूध भी जब तक गर्म होता है, दाल उबलता है, तब तक हम यहाँ पे सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ आलू और प्याज। पहले सब्जियों को अच्छी तरह से काट लेते हैं। तो इन आलूओं को मैं पहले छील ले रही हूँ। छीलने के बाद हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में आलूओं को कट करके रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ पे दा, दाल और जो दूध है ना वो भी चेक करते रहे बीच बीच में। तो यहाँ पे बस हमारा आलू और प्याज ये भी साथ ही में कट गया। फटाफट सारी काम को कर लेते हैं। तो बस यहाँ पे आप धो के अच्छी तरह से रख लें। तो यहाँ पे प्याज और आलू को दोनों को ही अच्छी तरह से हम धो के रख देते हैं साइड में। अब तब तक यहाँ पे दाल को भी चेक कर लेंगे तो मिक्स करके देखते हैं दाल अच्छे से उबला है कि नहीं। तो हाथों से जब आप प्रेस करेंगे ना तो ये बस इस तरह से प्रेस हो, हो जाना चाहिए मतलब अच्छे से गल जाना चाहिए। तो बस यहाँ पे दाल जो है ना हमारा एकदम परफेक्ट उबल के रेडी हो चुका है। आप इसे ज़्यादा ना गलाएं। तो बस यहाँ पे हमें दाल के पानी को छान लेना है कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे छानने के बाद जब ये ठंडा हो जाएगा ना उसके बाद ही हम इसे मिक्सर जार में पीस लेंगे। तो बस इन्हें इस तरह से फैला के थोड़ी देर छोड़ देते हैं ताकि दाल जो है ना अच्छे से ठंडी हो जाए, तो पीसने में बहुत ही आसानी होगी। तो दूध भी वहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। मैं यहाँ पे गोविंदोभोग चावल ले ली हूँ और इस चावल को पहले अच्छी तरह से धो लिए हैं। आप जिस चावल से भी Kheer बनाते हैं, अरवा चावल से या फिर गोविंदोभोग चावल से, तो वो चावल को अच्छी तरह से धो लें और दूध जब गर्म हो जाए ना तब ये धुले हुए चावलों को डाल दें दूध को उबालने के बाद से। तो इसे भी मिक्स कर लेते हैं और जो हमारा चावल और दूध है ना इसे भी दूसरे चूल्हे पे चढ़ा देते हैं ताकि ये कुक हो जाए। तो जब तक हमारा Kheer का चावल पक रहा है तब तक हम सब्जी में छौंका लगा देंगे। तो इसके लिए हम एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हमें डालना है सरसों का तेल। तेल जैसे ही यहाँ पे गर्म हो जाएगा ना इसके अंदर आलू और प्याज दोनों को एक साथ ही डाल देंगे। इसमें आपको कुछ भी फ़ोरन वगैरह कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मन हो तो आप इसके अंदर जीरा का फ़ोरन भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम एकदम क्विक सी एक सब्ज़ी बनाएंगे जिसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। तो बस यहाँ पे आप आलू और प्याज का छौंका लगा दें और आलू प्याज को भुनने दें। तो उतनी ही देर में मेरी मम्मी क्या की ना यहाँ पे दाल को भी अच्छी तरह से पीस दी मिक्सर के जार में। तो दाल पीसने के बाद से कुछ इस तरह का टेक्सचर हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ले लिए हैं जिसे कि हम दाल में ऐड करेंगे। तो इन्हें ना हमें बस पीस लेना है बिना पानी के इस्तेमाल के, आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। बस आप इन्हें इस तरह से सूखा ही पीस लें और पीसने के बाद से इस दाल के अंदर हमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट है ना इसे डाल देना है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप लहसुन प्याज वगैरह नहीं खाते हैं ना तो आप इस दाल में सिर्फ और सिर्फ भुना हुआ जीरा डालें। नॉर्मली जब हम लोग किसी पूजा में बनाते हैं तो उसमें सिर्फ भुना हुआ जीरा डालते हैं। तो मैं एक कढ़ाई में जीरे को भी भून ले रही हूँ। तो वहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालने के बाद हम इसमें भुना हुआ जीरा डाल देंगे। उससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है dal ki puri में। तो आप अगर उसे नॉर्मली घर पे खाने के लिए बना रहे हैं ना तो आप इस चीज़ को ज़रूर ऐड करें इसके अंदर और भुना हुआ जीरा भी डाल दें साथ ही में। साथ ही में हम इसके अंदर नमक डाल देंगे और सारी चीज़ों को ना अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस दाल के स्टफिंग में। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि पूरा अच्छा से ये मिल जाए। तो ये देखिए यहाँ पे ये हमारा दाल का जो स्टफिंग है ना, ये भी बन के तैयार हो चुका है। तो इन्हें हम ना इस तरह से ढक के रख देते हैं। आइए चेक कर लेते हैं सब्ज़ी का क्या कंडीशन है। तो यहाँ पे जो सब्ज़ी है ना हमारी, ये भी अच्छी तरह से भुन चुकी है। ये देखिए प्याज और आलू दोनों ही अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर ले चुके हैं। अब हम इसमें ना ये बाकी के स्पाइसेस डाल देते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को आप चाहे तो कूट के डाल ले। तो मैं जब दाल के लिए बना रही थी ना, तो मैं वही वाला मिक्सर में बचा ली ताकि मैं उसे सब्ज़ी में भी डाल दूँ। तो यहाँ पे बस वही अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को हम सब्ज़ी के अंदर ऐड कर देंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। साथ ही में हम यहाँ पे भिगोए हुए चने रखे थे, तो यहाँ पे मैं भिगोया हुआ ये चना भी इसके अंदर ऐड कर देती हूँ। तो ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो चने को आप स्किप कर सकते हैं अगर आपके पास भिगोए हुए चने ना हो तो। मेरे पास यहाँ पे भिगोए हुए चने थे तो मैंने सोचा कि सब्ज़ी में ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ पे इसी के साथ हम भिगोए हुए चने को भी डाल देंगे आलू प्याज के साथ ही, और इन्हें भी ढक के थोड़ा सा पकने देते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी देर बाद फिर से हम लोग ढक्कन को हटा लेंगे और आप बीच बीच में ना Kheer को भी चलाते रहें ताकि नीचे से चावल जो है ना वो लगे ना। तो यहाँ पे आलू प्याज जो है ना चने के साथ ये भी सारी चीज़ें भुन चुकी हैं। अब बारी है मसाले डालने की। तो वही बेसिक सा हमें मसाला डालना है इसके अंदर। टमाटर डालते बारीक कटे हुए, इसी के साथ आप हल्दी पाउडर और बाकी के जो भी होल स्पाइसेस होते हैं ना, जीरा, धनिया, काली मिर्च, गोल मिर्च, तो ये सब मसाले आप इसके अंदर, इस सब्ज़ी के अंदर ऐड कर दें। और नहीं तो आप कोई भी, कोई सा भी एक मिक्स मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसके अंदर एक चम्मच, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी एकदम कम काली मिर्च का पाउडर और साथ ही में हम इसके अंदर डाल दिए हैं लाल मिर्च पाउडर। तो बस यहाँ पे और नमक डाल देना है हमें अपने स्वाद के अनुसार। और इसमें आपको कुछ भी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस इसे सूखा ही पहले सब्ज़ी को मसालों के साथ भून लें, उससे बहुत ही अच्छे से मसाले जो है ना वो भुन जाते हैं। तो यहाँ पे आप मीडियम फ्लेम पे आप आलू के साथ ही मसालों को सूखा ही अच्छी तरह से भून लें। तो यहाँ पे आप जितना कम मसाले यूज़ करेंगे ना सब्ज़ी उतनी ज़्यादा ही टेस्टी बनती है। तो बस यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मसाला ऐड करें, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और हम इन्हें ढक देते हैं। ढक कर मसालों को पकने देंगे। तो यहाँ पे थोड़ी देर में हम देखेंगे मसाले जो है ना हमारे अच्छी तरह से सूखा सूखा करके एकदम भुन चुके हैं। मैं एक साइड पे क्या की थी ना, गर्म पानी रख दी थी, थोड़ा पानी इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मिक्सर के जार में जो हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट बचा था ना, उसे मिक्स करके डाल दिया और थोड़ा सा हम इसके अंदर गर्म पानी ऐड किए हैं।
और गर्म पानी डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बस आलू और जो यहाँ पे हम चने का इस्तेमाल किए हैं ना, ये सारी चीज़ें बस हल्का सा कुक हो जाए, बस उतना ही हमें पानी ऐड करना है। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो आप इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा ही ऐड ऐड करें। मैं इसे एकदम सूखा बनाने वाली हूँ और धनिया पत्ता मैं अभी डाल दे रही हूँ, आप चाहे तो लास्ट में भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मसालों के साथ ही धनिया पत्ता डाल दी और इन्हें ढक के मीडियम फ्लेम पे हम सब्ज़ी को दूसरे चूल्हे पे चढ़ा देंगे ताकि वो अच्छे से कुक होते रहें। तो यहाँ पे तब तक हम Kheer को भी देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा जो चावल है ना, ये भी अच्छी तरह से पक चुका है। तो जब चावल अच्छे से कुक हो जाए ना, उसके बाद हम इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ काजू, किशमिश और थोड़ा पिस्ता बादाम, जिन्हें हम बारीक काट लिए हैं। तो यहाँ पे आप अपने पसंद का कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं Kheer के अंदर। बस यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मैं इसके अंदर ना मिठास के लिए मिश्री और, और यहाँ पे थोड़ा बहुत नखुन दाना है, इलायची दाना, मतलब जो भी हम लोग प्रसाद चढ़ाते हैं ना भगवान को, तो वो जितने भी मिश्री वगैरह बच जाते हैं ना, मैं उसे इस तरह से स्टोर कर लेती हूँ और फिर इस अच्छी तरह से धोकर फिर मैं इसे डाल देती हूँ Kheer के अंदर। तो ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है, तो ऐसा आप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं वही मिश्री वगैरह का इस्तेमाल की, आप चाहे तो चीनी डाल दें। तो बस यहाँ पे हमारा जो Kheer है ना वो पक रहा है, जब तक थोड़ा मीडियम फ्लेम पे पकने दें। और उतनी ही देर में यहाँ पे हमारी सब्ज़ी भी देखिए, इसका पूरा पानी ड्राई हो चुका है। और ये हमारी सुपर टेस्टी वाली आलू चने की जो सूखी सब्ज़ी है ना बन के तैयार है, इसे चूल्हे से उतार देते हैं। और यहाँ पे तब तक Kheer भी हमारा देखिए बन के तैयार हो चुका है, सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो चुकी हैं। तो बस Kheer के Kheer भी बन चुका है, तो इन्हें भी ढक के इन्हें भी उतार देते हैं चूल्हे से। तो यहाँ पे सब्ज़ी और Kheer तो बन गई, अब बारी है यहाँ पे पूड़ियाँ बनाने की। तो यहाँ पे आटा जो है ना बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट गूँथ के तैयार है। जब आटा हम लोग गूँथ के रख देते हैं ना तो ऐसे ही सॉफ्ट हो जाता है। तो आप थोड़ी थोड़ा देर बाद जब आटे को फिर से जब बनाए ना तो एक बार और गूँथ ले। तो यहाँ पे बस हमें एक लोई ले लेनी है और इसे यहाँ पे सूखा आटा के साथ मिक्स कर ले। और हमने जो यहाँ पे स्टफिंग तैयार करके हम रखे हैं ना, मैं दिखाती हूँ। बस इस स्टफिंग को हमें इसके अंदर फिल कर देना है। तो आपको ज़्यादा कम ये आप अपने हिसाब से स्टफिंग को फिल करें इसके अंदर। तो बस यहाँ पे बीच में ऐसे प्रेस करते हुए ना हमें इस तरह से इसे भरते जाना है। तो ये dal ki puri ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आशा करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो। तो अगर रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
तो यहाँ पे बस इसी तरह से हमें सारी पूड़ियों को भी पूड़ियों में स्टफिंग को भर लेना है और आटे के अंदर, और इन्हें ना हल्के हाथों से ना आप कुछ इस तरह से इसे मोटा ही थोड़ा रखा जाता है, मतलब ज़्यादा अगर बेल देंगे तो ये पूरा पतला हो जाएगा और फट भी सकता है। तो बस यहाँ पे उसी तरह से हम सारी पूड़ियों को तैयार कर लेंगे। और अब यहाँ पे एक कढ़ाई में मैं तेल डाल दे रही हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारी पूड़ियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं। तो बस यहाँ पे एक एक करके ना हमें मीडियम फ्लेम पे पूड़ियों को तल लेना है। तो यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे आप अच्छी तरह से हाई कर करके अच्छी तरह से पूड़ियों को तल लें फूलने तक। आप देख सकते हैं पूड़ियाँ कितनी अच्छी से फूल के तैयार हुई हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से हम सारी पूड़ियों को भी तल के तैयार कर लेंगे। फिर इसे दूसरे तरफ से भी पलट लेते हैं। तो आप इसी तरह से फिल करके इन्हें पलट के और पूड़ियाँ जब तक फूल ना जाए तब तक आप इन्हें अच्छे से पका लें। तो इसी तरह से करके हम एक एक पूड़ियाँ डाल रहे हैं और इसे निकाल दे रहे हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे पूड़ियाँ भी तैयार है। चलिए अब प्लेट को लगा देते हैं। तो एक कटोरी में मैं यहाँ पे रख दे रही हूँ ये Kheer हमारी, साथ ही में ये आलू चने की सब्ज़ी और ये dal ki puri. तो ये हमारी कंप्लीट जो थाली की रेसिपी है ना, ये बन के तैयार हो चुकी है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.